Lucknow Super Giants versus Mumbai Indians. Lucknow Super Giants की बात करें ना तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करा, सात में से चार मैच जीता है, तीन मैच हारा है, इनके आठ पॉइंट है। लेकिन दोस्तों ये जो मैच है ना Wankhede Stadium Mumbai में खेला जाना, और दोस्तों इस मैदान पे लखनऊ ने जो दो मैच खेले हैं ना दोनों ही हार गए, मतलब लखनऊ का इस मैदान पे जीत का खाता नहीं खुला। वहीं दोस्तों मुंबई इंडियंस की बात करें तो मुंबई इंडियंस भले ही अपने सारे मैच हार गए, सात मैच खेले सातों मैच हार गए। आईपीएल के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कोई भी टीम शुरुआत के सात मैच लगातार हार गई। मुंबई बोली यार मैं तो पांच बार की चैंपियन था, मेरे साथ ऐसा होना था, कोई बात नहीं। लेकिन मुंबई वानखेड़े, मुंबई वानखेड़े में आ चुका है। मुंबई इंडियंस वानखेड़े के मैदान पे खेलेगा जहां पे वो मैचेस बहुत ही कम हारता है। अभी तक यहां के मैदान पे सिक्सटी सेवन सड़सठ मैच खेला है, जिसमें से फोर्टी टू मैच जीता, ट्वेंटी फाइव से पच्चीस मैच हारा है। मतलब मुंबई कहीं पे कैसी परफॉर्मेंस करे, लेकिन जब वानखेड़े आता है तो कहता है I am king. Lucknow versus Mumbai की बात करें तो यहाँ के मैदान पे ये दोनों टीमें पहली बार आमने सामने होंगे। तो आप सोच रहे होंगे ये चल क्या रहा। दोस्तों आज की वीडियो में हम डिस्कस क्या करेंगे, हम आज की वीडियो में ये डिस्कस करेंगे क्या यहाँ के मैदान पे जो रिकॉर्ड्स दिख रहा है, रिकॉर्ड्स में मुंबई इंडियंस बेहतर नजर आ रही, Lucknow Super Giants वानखेड़े के मैदान पे फिसड्डी साबित हो रही। तो आज के मैच में करंट परफॉर्मेंस के हिसाब से क्या होगा, कितना स्कोर बनेगा, क्या वो स्कोर चेंज होगा, क्या वो स्कोर डिफेंड होगा, मुंबई इंडियंस यहाँ के मैदान पे बढ़िया परफॉर्मेंस कर पाएगी, जीतेगी आईपीएल 2022 का पहला मैच, या फिर लखनऊ सुपर जायंट्स बोलेगी कि इस बार ना वानखेड़े मैदान की तैयारी अलग है, हम दिखाएंगे यहाँ पे खेलना कैसा, मुंबई को हराकर जीत को आगे कैसे बढ़ाना, लखनऊ वालों को बोलना है मुस्कुराते रहिए, लखनऊ जीत रहा है। इसके अलावा यह भी जानेंगे यहाँ के मैदान पे कौन सी ऐसी टीम है जिसके प्लेयर बढ़िया परफॉर्मेंस कर पाएंगे, सबसे ज्यादा रन बनाएंगे, सबसे ज्यादा विकेट निकालेंगे। यानी हम और आप जो फंटेसी क्रिकेट खेलते हैं ना, हमारे और आपके लिए वो प्लेयर बिल्कुल बहुत ही बढ़िया जबरदस्त होने वाले, विनिंग टीम आराम से बना सकते हैं। तो वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है ना, तो चलो जल्दी जल्दी बिना देरी करे हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले फैमिली का हिस्सा नहीं बने तो यार चैनल को सब्सक्राइब करो, हमारी फैमिली का हिस्सा बन जाओ, आप सभी का welcome है और गले से लग जाओ। और अब करते हैं सभी लोग ना मिलकर वीडियो को लाइक। जब आप लाइक करते हैं ना तो यहाँ दिल पे बात लगती है, इसलिए आपका भाई ना आपके फायदे के लिए Telegram पर जान लगा देता है, जान। जिन लोगों ने मेरा Telegram ज्वाइन किया ना बहुत ही फायदे में, आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो भाई साहब यकीन मानिए बड़े बड़े फायदे मिस कर रहे होंगे। आप सोच रहे होंगे अच्छा भाई ऐसा क्या है तेरे Telegram पर जो इतने बड़े बड़े फायदे मिस कर रहे हैं, तो मेरी मत मानो, डिस्क्रिप्शन में जाओ, Telegram की लिंक मिल जाएगी। एक बार मेरा Telegram ज्वाइन करो और आईपीएल के चार पांच मैचों में एटलीस्ट मेरे साथ काम करना, आपको इतना फायदा होगा, आपकी दिमाग की बत्ती जलेगी, आप बोलोगे पहले ज्वाइन क्यों नहीं किया। तो कोई बात नहीं भाई साहब, आईपीएल के जो बचे मैच है उन सभी मैचों में आपको फायदे में रहना, फायदे में रहना है ना तो मेरा Telegram ज्वाइन कर डालें। बस एक चीज का ध्यान रखें, फेक से सावधान। मेरे नाम पे ना बहुत सारे फेक Telegram चैनल बना लिए गए हैं और आपको पता है जब सही जगह आएंगे तभी सही सही फायदा भी होगा। तो सही जगह कैसे आएंगे, इधर उधर और कहीं से Telegram ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है। बस आपको जो डिस्क्रिप्शन में Telegram की लिंक मिलेगी वहीं से मेरा Telegram ज्वाइन करें, क्योंकि सही जगह आएंगे तभी सही सही फायदा भी होगा।
तो भाई लोग सबसे पहले हम ना Wankhede Stadium का रिकॉर्ड्स देखते हैं, क्योंकि रिकॉर्ड्स का पता चल जाएगा यहाँ के मैदान का, तो हमें ये भी पता चल जाएगा जो आज का मैच है ना इसकी कहानी क्या हो सकती है और जो आज का मैच होगा ये कैसे चलेगा। तो अब यहाँ से आपको ध्यान से देखना, ध्यान से सारी चीजों को समझना है। Wankhede Stadium Mumbai में अभी तक आईपीएल के नाइनटी नब्बे मैच खेलेगा, जिसमें से टारगेट डिफेंड हुआ फोर्टी मैच में, टारगेट चेज हुआ फोर्टी मैच में। एक हिसाब से देखिए तो मामला बराबरी का है, बस थोड़ा बहुत ज्यादा मैचों में टारगेट चेज हुआ है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का वन एट्टी टू, एक सौ बयासी रन, टारगेट चेज की बात करें तो 178, 178 से नीचे स्कोर बनेगा। 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 194, एक सौ चौरानबे प्लस स्कोर बनेगा, 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 178 से 194 के बीच में टारगेट होगा। आप समझ जाना मामला बराबरी का है, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। दोस्तों ये जो सारी चीजें मैं आपको बताता हूं ना, कोई और नहीं बताएगा आपको। इस मैदान का जो हाईएस्ट स्कोर है फर्स्ट इनिंग का दो सौ पैंतीस रन, जो कि रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के नाम पर है। लोएस्ट स्कोर है यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 67 ऑल आउट, जो कि कोलकाता नाइट राइडर्स के नाम पर है। अगर हम यहाँ के मैदान पे हाईएस्ट स्कोर चेज की बात करें 195, जिसे दिल्ली कैपिटल ने पंजाब किंग्स के सामने आईपीएल 2021 में किया था। लोएस्ट टोटल डिफेंड की बात करें 118 रन, जिसे सनराइजर्स हैदराबाद ने मुंबई इंडियंस के सामने आईपीएल 2018 में किया था। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हाईएस्ट स्कोर है वो चेज भी हुए, लोएस्ट स्कोर डिफेंड भी हुए। तो यहाँ के मैदान पे कभी भी कुछ भी हो सकता है। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो यहाँ के मैदान पे फर्स्ट इनिंग में 150 के नीचे फर्स्ट इनिंग में 23 बार स्कोर बन चुका है। 150 से 169 के बीच में फर्स्ट इनिंग में 20 बार स्कोर बन चुका है। 170 से 189 के बीच में फर्स्ट इनिंग में 31 टाइम स्कोर बन चुका है। 190 या इससे ज्यादा फर्स्ट इनिंग में 16 बार स्कोर बन चुका है। तो भाई लोग स्कोरिंग पैटर्न देखने के बाद क्या लग रहा है? स्कोरिंग पैटर्न देखने के बाद ये लग रहा है कभी यहाँ पे जो मैच होते हैं हाई स्कोरिंग हो जाते हैं, कभी लो स्कोरिंग हो जाते हैं, कभी मीडियम स्कोरिंग होते हैं। इसका क्या रीजन है? इसका रीजन ये है कि यहाँ का जो पिच है ना बैटिंग के लिए बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है, बिल्कुल सपाट है। लेकिन लेकिन न्यू बॉल से जो तेज गेंदबाज होते हैं ना अपनी बॉल को हवा में यूं यूं हरकत भी करवाते हैं, एक्स्ट्रा बाउंस भी मिलता है। तो जो टीम तेज गेंदबाज को न्यू बॉल से झेल जाती है, विकेट नहीं गिराती, पावर प्ले अच्छा कर जाती है, वो जो मैच होता है वो हाई स्कोरिंग मैच हो जाता है। लेकिन सामने वाली जो गेंदबाजी करे उनकी तेज गेंदबाजी बढ़िया है और सामने वाली टीम झेल नहीं पाई, पावर प्ले में दो तीन विकेट निकाल दिए, वो जो मैच होता है वो लो स्कोरिंग हो जाता है या फिर मीडियम स्कोरिंग हो जाता है। क्योंकि बाद में ना यहाँ पे बैटिंग करना आसान हो जाता है शुरू में, लेकिन पांच छह ओवर बैटिंग करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। और बाउंड्री लेंथ की बात करें तो सेवेंटी मीटर के आसपास की बाउंड्री लेंथ है, इसलिए यहाँ पे ना थोड़ा सा आपको चौके छक्के थोड़ा सा ज्यादा देखने को मिलते हैं। और अगर हम आज की मैच की बात करें तो भाई साहब जो आज का मैच है ना ये बहुत ज्यादा हाई स्कोरिंग या बहुत लो स्कोरिंग देखने को नहीं मिलेगा, आपको मीडियम स्कोरिंग मैच देखने को मिलेगा। मतलब जो पावर प्ले का स्कोर है ना वो 43 से 48 के बीच में रह सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 165 से 180 के बीच में रहने वाला है। तो भाई लोग यहाँ के मैदान पे कौन सी टीम बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी और जीतेगी आज का मैच, चलो अब हम ना ये जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं लखनऊ सुपर जायंट्स के। अगर हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें, मे बी एक चेंज हो सकता है, मनीष पांडे की जगह पे कृष्णप्पा गौतम को आ सकते हैं कि भैया आप आ जाओ, क्योंकि आप आते हो तो एक गेंदबाजी का ऑप्शन भी हमारा बढ़ जाता है और दूसरा बल्लेबाजी का भी ऑप्शन बढ़ जाता है। और मनीष पांडे दूसरी चीज फॉर्म में भी नहीं है। अगर हम इनकी ओपनिंग जोड़ी की बात करें, के एल राहुल और क्विंटन डिकॉक दोनों बढ़िया शुरुआत करते हैं। कोई एक होता जो पंद्रह सोलह ओवर तक खेलता है, किसी मैच में क्विंटन डिकॉक ने ऐसा किया और किसी मैच में के एल राहुल ने ऐसा किया। बाकी मिडिल ऑर्डर की बात करें तो मिडिल ऑर्डर के इनकी कहानी यह है, एक आध मैच में बढ़िया कर रहे हैं, एक आध मैच में बढ़िया नहीं कर पा रहे हैं। चाहे हम यहाँ पर मार्कस स्टोनिस की बात कर ले, आयुष बदोनी, दीपक हुडा, कुणाल पांड्या, जैसन होल्डर, इन सभी की बात कर ले, एक आध मैच में बढ़िया करते हैं, एक आध मैच में बढ़िया नहीं कर पाते। मनीष पांडे को छोड़कर पांडे जी सभी मैच में फ्लॉप हो गए। वहीं अगर हम इनकी गेंदबाजी की बात करें तो भाई साहब जो इनकी गेंदबाजी है ना बहुत ही बढ़िया चल रही है, क्योंकि दुष्मंता चमीरा आते हैं न्यू बॉल से विकेट निकालते हैं, उसके बाद आवेश खान भी न्यू बॉल से विकेट निकालते हैं, डेथ में भी बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, जैसन होल्डर डेथ में बढ़िया गेंदबाजी तो करते ही करते हैं। रवि बिश्नोई की बात करें तो ये लड़का कमाल धमाल है, बहुत अच्छी गेंदबाजी करता है। जो इनका स्पिन अटैक है ना पूरा का पूरा संभाल रखा है रवि बिश्नोई ने। बाकी कुणाल पांड्या की बात कर ले या कृष्णप्पा गौतम को जब जब मौका मिलता है ये भी अपना काम बढ़िया से कर जाते हैं, तो इनकी जो गेंदबाजी है वो बढ़िया चल रही है। दोस्तों मुंबई इंडियंस की बात करें तो मुंबई इंडियंस की जो कहानी है ना, रोहित शर्मा आते हैं ईशान किशन के साथ शुरुआत करने के लिए। ईशान किशन ने एक आध दो मैच में बढ़िया पारी खेली, उसके बाद सभी मैच में फ्लॉप। हिटमैन शर्मा इस बार हिटमैन दिखे ही नहीं, मतलब जैसे थोड़ा सा परेशान नजर आए, मतलब अच्छी बल्लेबाजी इनकी नहीं आ पाई। मिडिल ऑर्डर में सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा, डिवॉल्ड ब्रेविस, इन तीनों ने बढ़िया बल्लेबाजी करे। उसके बाद इनका पोली यानी करण पोलार्ड भी फिनिश अच्छा नहीं कर पाया, तो जो इनकी बल्लेबाजी है ना आधी अधूरी है, कुछ बढ़िया कर रहे हैं कुछ बढ़िया नहीं कर पा रहे हैं। गेंदबाजी की बात करें तो सभी मैचों में बुमराह को छोड़कर सभी पिटते नजर आए, लेकिन पिछले मैच में बढ़िया गेंदबाजी करी। चाहे हम यहाँ पे डेनियल सम्स की बात करें, बहुत अच्छी इनकी वापसी रही। उसके बाद नए लड़के ऋतिक शौकीन की बात करें, बढ़िया गेंदबाजी करी इसने। रेली मेरेडिथ ने भी बढ़िया गेंदबाजी करी। बुमराह तो हमेशा अच्छी गेंदबाजी करते हैं, लेकिन जयदेव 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 ने जीता मैच हरा दिया। एम एस धोनी ने इनको पीटा। जब एम एस धोनी सामने थे और जयदेव के हाथ में बॉल थी ना, मुझे पता था मैच खत्म है, चेन्नई जीत जाएगा। तो जयदेव से मुंबई वाले थोड़ी और उम्मीद करेंगे कि भैया थोड़ी बढ़िया गेंदबाजी करो, एक आधा मैच तो हम भी जीत जाए। तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों की देखें तो कहीं ना कहीं जो लखनऊ की टीम है वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है करंट परफॉर्मेंस के हिसाब से। लेकिन पता नहीं, मेरा दिल ऐसे कह रहा है कि जो आज का मैच होगा ना, मुंबई इंडियंस अपने नाम पे कर सकता है, इसके जीतने के चांसेस थोड़ा सा ज्यादा नजर आ रहे हैं। According to me according to me Mumbai Indians के ज्यादा चांसेस नजर आ रहे हैं। लेकिन आपको पता है ना भाई लोग, क्रिकेट मैच है, कुछ भी हो सकता है। मुंबई ये मैच हार सकता है, लखनऊ ये मैच जीत भी सकता है। बस मुझे लगता है कि मुंबई के थोड़ा सा चांसेस ज्यादा है। बाकी जो फाइनल प्रेडिक्शन होगी ना, वो मैं प्रेडिक्शन वाली वीडियो में आपको बता दूंगा, तो मेरी प्रेडिक्शन वाली वीडियो जरूर देखें या फिर Telegram ज्वाइन कर ले। डिस्क्रिप्शन में Telegram की लिंक मिल जाएगी, वहां पे मैं बता दूंगा मैच स्टार्ट होने के दो तीन घंटे पहले जो मेरी फाइनल प्रेडिक्शन होगी कौन सी टीम जीतेगी आज का मैच। अब हम यहाँ पे जिक्र करते हैं किसका, फंटास्टिक क्रिकेट का। तो भाई लोग सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे बल्लेबाजों की। तो के एल राहुल सात मैच दो सटन के एल राहुल की बात करें तो बहुत ही बढ़िया मतलब चल रहा है करंट परफॉर्मेंस। और जो पिछला मैच मुंबई इंडियंस के सामने खेला था इस सीजन, उसमें 103 रन बनाए थे, मतलब पिछले मैच में शतक आया था। करंट परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। मुंबई इंडियंस की जो टीम है फिर से सामने है, तो इनकी बढ़िया परफॉर्मेंस आ सकती है, तो इनको अपनी टीम में जरूर रखें। क्विंटन डिकॉक सात मैच 215 रन, बहुत ही बढ़िया खेल रहे हैं क्विंटन डिकॉक, लगभग सभी मैचों में 30 40 45 रन बना रहे हैं। तो आज के भी मैच में क्विंटन डिकॉक का बल्ला चलने वाला 40 45 से 50 देखने को मिल सकते हैं, तो क्विंटन डिकॉक को अपनी टीम में जरूर रखें। उसके बाद दोस्तों सूर्य कुमार यादव आठ मैच 360 रन, आपको पता है ना सूर्य जब जब आता है सूर्य चमकता है। और जो पिछला मैच खेला था लखनऊ सुपर जायंट्स के सामने थर्टी सेवन सैंतीस बनाए थे, तो इस मैच में थर्टी सेवन को डबल कर दीजिए, लगभग साठ सत्तर की पारी आने वाली सूर्य कुमार यादव के बल्ले से, इनको अपनी टीम में जरूर रखें। ईशान किशन नौ मैच में तीन सौ पच्चीस रन, ये बंदा अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहा पहले दो मैच छोड़कर, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में ईशान किशन तैयारी के साथ आएगा और बढ़िया परफॉर्मेंस करने वाला, तो ईशान किशन को भी अपनी टीम में जरूर रखें। मनीष पांडे अगर खेलते हैं तो मनीष पांडे को भी देख सकते हैं, क्योंकि जो पिछला मैच मुंबई के सामने खेला था थर्टी एट बनाए थे, अगर थर्टी एट चालीस पैंतालीस बनाते हैं मनीष पांडे, अगर इनको मौका मिलता तो, तो हमारे लिए बढ़िया पॉइंट्स दे के जाएंगे। डिवाल्ड ब्रेविस को देख सकते हैं, क्योंकि जो पिछला मैच खेला था लखनऊ सुपर जायंट्स के सामने थर्टी वन इकतीस बनाए थे और काफी अच्छे लैम है डिवाल्ड ब्रेविस, अगर वो चलते हैं तो इनके बल्ले से रन निकलने वाले हैं, तो आप इन्हें भी देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों गेंदबाजों की बात करें तो आवेश खान को देख सकते हैं, सात मैच ग्यारह विकेट, और जो मुंबई के सामने पिछला मैच खेला था ना उसमें तीन विकेट भी चटकाया था, मतलब आवेश खान आज के मैच में भी दो तीन विकेट निकालने वाले हैं, तो इनको अपनी टीम में जरूर रखें। जैसन होल्डर को देख सकते हैं, पांच मैच आठ विकेट, बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं और दोस्तों ये बल्लेबाजी भी करते हैं, जरूरत पड़ेगी ना तो आपको बल्ले से भी पॉइंट्स देंगे, तो जैसन होल्डर को भी अपनी टीम में रख सकते हैं। बूम बूम बुमराह, जसप्रीत बुमराह को कौन नहीं लेता, दस मैच नौ विकेट, हमेशा बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, अभी तक उतना अच्छा नहीं चला, लेकिन मुझे लगता है इस मैच में बुमराह तीन से चार विकेट निकालने वाले, कितने तीन से चार विकेट निकालने वाले हैं, तो बुमराह को अपनी टीम में जरूर रखें आज के मैच में। मुरुगन अश्विन मुझे नहीं लगता खेलेंगे, अगर खेलते हैं तो आप इन पे देख सकते हैं, क्योंकि छह मैच में छह विकेट निकाला है, मुझे नहीं लगता खेलेंगे, बाकी जैसा होगा मैं बता दूंगा आपको आगे। जयदेव उनादकट जो लखनऊ के सामने पिछला मैच खेला था उसमें दो विकेट चटकाए थे, लेकिन पिछला मैच इनका खराब गया था, तो तो जयदेव उनादकट विकेट अगर खेलेंगे तो विकेट निकाल सकते हैं एक दो, लेकिन हो सकता है थोड़ा सा महंगे साबित हो सकते हैं, तो आप इनको देख भी सकते हैं या नहीं भी देख सकते हैं। तो भाई लोग ये कुछ प्लेयर हैं जिनकी करंट परफॉर्मेंस बहुत ही ज्यादा बेहतर है, अपनी फैंटेसी क्रिकेट टीम में ये प्लेयर ना होनी होनी चाहिए। अगर आप मेरी टीम का इंतजार कर रहे हो तो ये रही मेरी ड्रीम इलेवन की टीम। दोस्तों ये जो मैंने टीम बनाई है ना बहुत ही ज्यादा एनालिसिस करने के बाद बनाई। आप सोच रहे होंगे कि मतलब ये तो दो मिनट में मतलब दो सेकंड में बता दिया, ऐसा नहीं है दोस्तों, ये सारी एनालिसिस मैंने पहले कर ली। अगर वो सारी एनालिसिस मैं वीडियो में करने लग जाऊंगा ना, वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी, आप बोर हो जाओगे, मैं भी थक जाऊंगा, इसलिए सोचा यार मैंने एनालिसिस पहले कर ली है, बस इंपॉर्टेंट क्या है तगड़ी टीम बना के देखना जो मैंने दे दी है। बाकी अगर आपको चार पांच टीम चाहिए ड्रीम इलेवन की मैच स्टार्ट होने के बीस पच्चीस मिनट पहले, तो आप डिस्क्रिप्शन में चले जाओ, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी मेरे Telegram की लिंक, मेरा Telegram ज्वाइन कर डालो। मैच स्टार्ट होने के बीस पच्चीस मिनट पहले आपको ड्रीम इलेवन की चार पांच टीम मिल जाएगी। बस एक चीज का ध्यान रखें फेक से सावधान, मेरे नाम पे ना बहुत सारे फेक Telegram चैनल बना लिए गए हैं, तो इधर उधर और कहीं से मेरा Telegram ज्वाइन ना करें। बस जो आपको डिस्क्रिप्शन में Telegram की लिंक मिलेगी ना वहीं से ज्वाइन करें, क्योंकि सही जगह आएंगे तभी सही सही फायदा भी होगा। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ कर दो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले मैच की Pitch Report, मैच फिर भी एंड फैंटेसी पिक के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.